हेलो एन वेल्कम दोस्तो मेरा नाम है आसु मौर्या और आप देख रहे हैं टेक 10 हिंदे दोस्तो आज मैं आपके लिए एक ऐसी अप्लिकेशन ले आया हूँ जिसकी मदद से आप अपने फोन में बैक्गाउंड में चल रहे है अप्लिकेशन को यानि पालतू के जो अप्लिक अपने फोन की बैटरी लाइप को भी बढ़ा सकेंगे तो दोस्तो चलिए जानते हैं इस एप के पारे में दोस्तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर अभी तक आपने हमारी यूट्यूब चैनल Tech10 Hindi को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर सब्सक्राइब पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के पाद बगल में बेल का आइकन आएगा यानि घंटे का आइकन आएगा इस पर क्लिक कर दे ताकि हम जब भी नए वीडियो अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए दोस्तों अगर आपने हमारी यूट्यूब चैनल टेक्टें हिंदी को सब्सक्राइब कर लिया है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पटा-पट से सब्सक्राइब कर लिजिए ताकि कि हम आपके लिए ऐसे ही अच्छे अच्छे टेक रिलेटेड वीडियो लाते रहें तो चलिए दोस्तों मैं आपको उस एप के बारे में बताता हूँ दोस्तों उस एप का नाम है Greenify, G-R-E-E-N-I-F-Y दोस्तों Greenify हमें प्लेश्टोर पर आसानी से मिल जाएगा तो मैंने इसे इंस्टाल किया हुआ है आपको दिखाने के लिए तो मैं आप दिखे ओपन किया मैंने इसे अब यहां से हमें next करना है और यहां से किसी भी तरह की permission मांगेगा तो आपको allow कर देना है अब यहां पर आपसे पूछ रहा है कि आपका डिवाइस रूटेड है नहीं रूटेड है या फिर I'm not sure या मुझे मतलब पता नहीं है मैं sure नहीं हूँ तो मेरा mobile phone तो रूटेड नहीं है फिलाल तो मैं my device is not rooted पे सेलेक्ट करता हूँ फिन next कर देता हूँ तो देखिए दोस्तों अब यहां पर पूछ रहा है are you using fingerprint unlock smart lock और similar pin code free screen unlock feature on your device frequently तो मैं यहां पर yes कर देता हूँ और फिन next कर देता हूँ तो देखिए दोस्तों अब यह इस तरह का कुछ खुल सकाय पे अब हमें यहां पर verify इसको करना है तो यहां पर verify पर क्लिक करते हैं अब यहां पर हमें जाना है अपने security पर तो security में जाने के बाद आपको यहां पर दिख रहा होगा power button is instantly locked तो हमें यहाँ पर इसको बंद कर देना है तो देखिए मैंने इसको बंद कर दिया अब हम बैक चलते हैं अब बैक आड़ने के बाद देखिए हमारे स्क्रीन लॉक सेटिंग हो चुका है Accessibility Service पर अब हमें चलना है Setting पर अब यहाँ पर देख आपको ढूनना है कि आपका Greenify कहाँ पर है तो यहाँ पर मेरा Greenify दिख रहा है तो हम यहाँ पर इसे On कर देंगे तो देखिए On हो चुका है अब हम Back चलेंगे फिन से देखिए दोरा सब कुछ Start हो चुका है मतलब सब कुछ Enable हो चुका है अब हम यहाँ पर यहाँ Next पर चलते हैं Next पर चलने के बाद फिन से दोरा से Next पर चलेंगे अब हमारा App तयार हो चुका है अब हम यहाँ पर Finish पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप पढ़ भी सकते हैं बैटरी, लीचिंग, मेमोरी, हॉगिंग अब पढ़ सकते हैं अब मैं क्या पढ़ हूँ अब यहाँ पर इस पर एड़ पर क्लिक करता हूँ तो देखिए दोस्तों इस तरह का कुछ हमारा ऐसे आजाएगा सारे अप्लिकेशन Running in Background देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है Running in Background तो यह सब हमारे Background में चल रहा है तो यहाँ से हमें से दोस्तों जैसे कि हमारा ES File Explorer है और Zender है तो इन दोनों को मैं आप इससे ले लेता हूँ अब यहाँ पर आपको दिख रहा होगा Hibernated तो यह दोनों हमारे Hibernated हो चुके है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह नीचे Hibernated आ चुका है हमारे दो फाइल इन दो एप्लिकेशन यहाँ पर Hibernate हो चुके है तो दोस्तों यह काफी अच्छी है पर इससे आपकी बैटरी भी बचेगी और आपका फोन Heat भी नहीं होगा तो यह काफी अच्छी है पर आपको इससे ट्राइ करना चाहिए तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए कमेंट में हमें बताइए कि आपको यह वीडियो एप्रिकेशन कैसी लगी और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई एंड टेक केर